नवस्कार मैं राजू कुमार जा और आज देश किसका के वियाईपी सीट पर एक ऐसे सुनसदिय शेत्र के बारे में बात करेंगे जहांके सांसद वैसे तो कानून मंत्री रहें लेकिन कानून मंत्री रहते हुए विवादों से भी उनका नासा रहा अरणाचल परशिम से लोकसभाक सांसद हैं अंकल जज सिंड्रोम वाले उनकी टिपनी ने काफी हंगामा खड़ा किया था उन्होंने कहा था कि अंकल जज का मतलब है कि अगर आपको कोई जानने वाला जज बन गया तो आपका रास्ता साफ हो जाता है कहा था कि किसी भी प्रभावशाली जज को जानने वाले एक अच्छे वकील के सिफारिश नहीं की चाएगी कानून पर बढ़ते विवाद के बीच रेजजु ने कॉलेजियम प्रणाली को समिधान के लिए विदेशी बताया था इसको लेकर भी काफी विवाद हुआ था 25 नुवेंबर 2022 को रेजजु ने कहा था कि जब तक कॉलेजियम सिस्टम चल रहा है उन्हें सिस्टम का सम्मान करना होगा रेजजु ने आगे इसे संटेंस में कहा था कि कॉलेजियम प्रणाली में खामिया हैं और लोग आवाज उठा रहे हैं कि प्रणाली पारदर्शी होना चाहिए, ट्रांस्पैरेंट होना चाहिए जज और कानून पर विवाद इतना हुआ कि किरन रेजजु से कानून मंतराले तक वापस ले लिया गया, अब इस मंतराले की जिम्मेदारी फिलहाल अरजुन राम मेकवाल को सौबी गई है लेकिन इस सब के बीच में जो जज और कॉलेजियम सिस्टम को लेकर कानून को लेकर जो विवाद था उसके खाब में आजा भी किरन रेजजु को बहगतना पड़ा अस्थानिय जानकारों का साथ में अस्थानिय लोगों का क्या कुछ कहना है इसके अलावे दो लोग समचनाव का सम्मिकरन क्या कुछ कहता है संसद में रेजजु के उपस्तिती कितनी रही है लेकिन रेजजु के उपस्तिती है भी या नहीं ये सब जानने से पहले सुथानिय जानकार क्या कहते हैं वहाँ पर बहुत सुन लेचे ये इसे बाद ही अच्छे के इसे आपको मालम है भारत जो निया यातरा राहुल गंधी का इतना हमने देखा कि वह बहुत साल लगा देखे पुराने-पुराने कॉंग्रेस वरकर्स बाहर आए इसका असर एलक्षन में कितना होगा और बोलना मुश्किल है इस बात काम दिना ह नहीं करते हैं कि इसने काफी हथ तक तोरह सा ग्राउंड में तो कॉंग्रेस का वरकर्स को इंटिस्टिसम लाया है अभी उसको ट्रांसलेट बहुत में कर पाता है कि नहीं पाता है वह एक अलग सवाल है इसलिए मुझे लगा कहीं ना कहीं जो रिसनली काली हमारे के लिए बनाया गया है हो दिस्टिक जभी को जो वह रिजन से बिलॉंग करता है और मुझे ग्राउंड का तोड़ा ख़वर है कि लोग काफी नाराज ता जिस कम्निती से बिलॉंग करते हैं कि रंसार और जो बगल में जो कम्निती है उनका उनको लगा था कि बिचम बहुत जोड़ता था हुआ है फ्ली ते हम लोगो ने देखा था कि बिजए पिल्गर एधस एल बगल अवक है आप जाहे हैं एल सब्सक्राइब करते हैं मिस्टरब आप जाहए हैं मिस्टरेंस एक जो एक घंडड में लोग करता हैं अर्नाचल की तो हमारे थे बिगस फेस रिजीजु मुझा एक एक प्राइब द्यूंता प्राइब प्राइब है। रहा है कि वेले गले ऑह जिता है, रह्त वेले कि वेले ही कि वेल्ह रहे है वर्म में एपर कि लोग टरॉफ लुड्य ओंग भीडुने कि वह में जोड़नित ऐसह रह आज में रहले। श्टवरी में वह फफार। कृपल लहा एक एसह वमें पूर। कि अभी देखा है, Mr. Rijijiju is very diplomatic, and I think he always shied away, उनको state के issues पे बात करना इतना, he never was very proactive about it. But मुझे लगा कि तर्निंग पुइंट इस समय, इस बार यह रहा कि, there was the biggest scam in the state, that is the Arnachal, relating to the Arnachal Pradesh Public Service Commission, जहां पे cash for jobs का मामला सर्फे सुवा था, जहां पे यूथ, I think for over a year, एक साल चला गया, the entire youth of the state, they were running from pillar to post and took to the streets in seek of justice. So, I think they had a lot of hope that Mr. Rijiju would address that. So, I think he recently, a few months back, I think he shied away from speaking on the matter again and said that I would not like to speak on local issues. So, I think that was a turning point because I think that his popularity has really gone down. That is my estimation. So, as my colleague said, this will be really, really interesting, but it all depends on the opposition party. They can stand to counter Mr. Rijiju or Mr. Tapirgao because no doubt they are in the power and Arnachal being a small state, यहां का history रहा है कि our people like to align with the power which is there at the center because of many, many reasons, actually. So, इस बार भी वही रहेगा. मेरा एस्तिमेट में वही है कि if there is a candidate who can challenge that and fill the vacuum, I think it will be quite difficult for BJP this time around. किर्ण रेजजजू अरणाचल प्रदेश से तीन बार लोगसभा सांसत रहे हैं. उन्होंने यूबा मामले और खेल राजमंत्री स्वतंत्र प्रभार इसके लावे अलब संख्यक मामले में राजमंत्री, गिनी राजमंत्री और कानून और न्याय मंत्री के रूप में भी काम किया है. कानून मंत्री के रूप में उनका कारकाल विवादों से भरा भी रहा है. कई बार जच और कानून के बातों को लेकर उन्होंने जुक्रिकिया जुसको लेकर विबाद भी हुआ द्वाजा चौदा लोकसभा चुनाओ का अगर सम्मिकरन देखें तो बीजेपी के तरफ से किरिन रेजजु मैदान में उत्रे जिने एक लाख उन्हाटर हजार तिन्सों सरसट वोट मिले पच्चास दशवलव चार छे फिजदी वोट शेयर रहा कॉंग्रेस के तरफ से तकम संजे उत्रे जिने एक लाख 27,629 वोट मिले अरतिस दशवलव 62 फिजदी वोट शेयर रहा पीपीए के तरफ से जैली सुनम मैदान में रहे और जिने 14,664 वोट ही मिल सका जो कि 4,37 फिजदी वोट शेयर आता है रिजदी के पिता रिन चेन खारू भे सक्रिय राजनीती में थे वह करनाचल परदेश विदान सभा से पहले प्रोटम स्पीकर थे उन्होंने ही सूबे में पहले विदान सभा के लिए चुने गए विधायकों को श्रपत दिलाई थी केरन की मा का नाम चिराई रिजद्जू है रिजद्जू ने अपने राजनीती केरे कश्रवाद खादी और ग्रामिन इंडस्ट्री कमिशन के सदस के तौर पर की थी वह उस पद पर साल 2000 से 2005 तक बने रहे और 2004 में पहली बार अरुनाचर प्रदेश से लोग सभाज से सांसुच ने गए 2009 में वह कॉंग्रेस के परत्याशी से ही महज 314 वोट से हार गए 2014 में दूसरी बार रेज़जू संसद के सदस बने तब उन्होंने कॉंग्रेस उमिद्वार को 43 हज़ार से भी ज्यादा मतों से हराया उन्हें इसका इनाम भी मिला और नरेंद्र मोदी की पहली कैबिनेट में किंद्रिये ग्रिह राजमंतरी बना दिया गया 2019 में रेज़जू तीसरी बार संसद के तौर पर रिकॉर्ड मतों से चुने गए और मोदी कैबिनेट में उन्हें खेल और यूबा मामलों का मंतरी बनाया गया तब उनके पास अलप संख्यक विभाग का राजबरभार भी था इसके अलाबे अगर 2019 लोग सबा चुनाव परणाम के बात करें तो इसमें बीजेपी के तरब से ही किरन रेज़जू फिर से मैदान में उत्रे और इन्हें 2,25,796 वोट मिला जो कि तिरशर्ट दसबलव शन ने दो फिज़दी वोट शेयर रहा कॉंग्रेस नवाम तुकी 50,953 वोट उन्हें मिले कॉंग्रेस के तरब से जिन्हें 4,252 फिज़दी वोट शेयर रहा था और ये दूसरे नमबर पड़ रहे थे और विनर किरन रिज़जू ही थे ज़दियो ऐसे जाजूम एट मैदान में उत्रे थे जिन्हें 4,990 वोट मिला था जो की 12 दशवलव दो शेयर फिज़दी के साथ तीसरे नमबर पड़ रहे है अरुनाचल प्रदेश राज पुर्वोत्तर का एक प्रमुख राज है अरुनाचल प्रदेश जिसका मतलब होता है उगते हुए सूरज के भूमी अरनाचल प्रदेश की राज़तानी इटरनगर है और शेत्रफल के हिसाब से पुर्वोत्तर भारत के सेवन सेस्टर स्टेट में अरनाचल प्रदेश सबसे बड़ा राज है साल 1962 से पहले इस राज को नौर्थ एस्ट फ्रेंटियर एजनसी के नाम से जाना जाता था इसके सीमा पश्चिम्स में भुटान राज उत्तर में चीन के तिबबत स्वायत शेत्र और इसके अलाबा मयामार जो की वर्मा है और दक्षिन पुरमी नागालेंड और दक्षिन पश्चिम में भारतिय राज अस्वम से लगी हुई है इस राज को 20 फरवरी 1987 को भारतिय संग के 24 वे राज के रूप में अस्थापीत कर दिया गया था अर्नाचल प्रदेश के असंग बोलियों और उप बोलियों के अलाबा कम से कम 30 और करीब करीब 30 भासा है इसके लाबा 50 अलग अलग भाशाइं यहाँ पर बोली जाती है कुल मिलाकर देखें तो 50 से जाता ही हो जाता है अरनाचल पश्मी के जातिय सम्मिकरन को अगर समझें तो इसे समझने से पहले आप वहां के जनता के राय सुन लेजे कि अरनाचल परदेश में किरेंडरेजजु को लेकर वहां के लोग क्या कुछ सोचते हैं किरेंडरेजजु को उपर में बोला जाने से हमारा औरनाचल में काफी फियास को चला है एफिशियस का और बहुत सारा मुद्दा यहां हुआ है लेकिन किरेंडरेजजु हमारे जो MP है वह बहुत एकमर करते हुए देखा है है मैं तो यह चाहता हूँ कि इस बर हमारे MP जो मैं लेम में जो है उनको च्रेंज करना चाहिए हमारे और नाचल से यह हम सभी जो जितना भी दोस्तों है और जो वोटिंग राइट है सभी वापेल करता है कि इस बार किरेंडरेजजु को आता और चाहिए और अगर नहीं भी आता है गा उनका सुधरते हो एक बाते होना चाहिए कुछ एंप्रूब्मेंट और होना चाहिए होना चाहिए है जिसको सब्वूत करेगा वही होगा वही जिते हैं अभी लोग प्यार करते हैं करता है और अब कि अमिंग आफ एलकेश बोट सब्सक्राइब करने खता है पता रहा है पना तो कुछ एतल मेरा हो गया वही आपका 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 यह देखता है क्या होता है आपको लगता है क्या काम हुआ आपको लगता है कि यह पूरे इंडिया को नो ने उनिन मिनिस्टर बने नाचल में दस सालों में कि वहां कि अपने अपने आपके लूग से नाचल में रोट डेवल्फमेंट हुई आपको क्या लगता है पुरे इंडिया को रिप्रेसेंट करें अपनी प्राच्वीन संस्कृति के लिए जाना जाता है और एस राज के लोग पेंटिंग मिटी के बरतनों आभोशन बनाने और बेंट और बांस के काम बुनाई कालेंद बनाने और इसके लाब अलकडी की नकाशी इसमिथी के काम करन तोकरी बनाने और कई अन्य कामों में कुशल है और वही राज ग्रामीन लोगों की जीवन या अपन का मुख है अधार भी क्रिश्री है इस राज में अबादी और जातिय सम्मिकरन को अब समझ लेते हैं अबादी राज के अबादी 17,11,947 है राज की 30 फिजदी अबादी धर्म की लोग मानते हैं और उसके अलाबा 29 फिजदी हिंदु धर्म को मानते हैं डोई बोलो 26 दशरवलव दो फिजदी है और इसके अलाबा बौद घर्म के 11 धर्म साथ 6 फिजदी इसलाम धर्म के 1 धर्म ख़ली कामेंग जिलि में हुआ था 51 साल के रेजजू प्रुवत्तर राज में बीजेपी के बड़े चेहरों में से एक हैं, उन्होंने दिल्ले विश्वेद्याले के हंसराज कॉलेज से बी एक के पढ़ाई की हैं, इसके बाद दिल्ले विश्वेद्याले से हिं उन्हें संठ कानून मंत्री के रहते जब विवाद हुआ तो उन्हीं पद भी गवानी पड़ी और उसके बाद 2021 में जब रविशंकर प्रसाद को किंद्री कैबिनिट से हटाए गया तो उनके जगर पर ही केरन रेजजु को कानून मंत्री बनाया था रेजजु देश के 34 वे कानून मंत्री बने राजजु के मुख्य स्यासी दलों की अगर बात करे तो यहां पर भारतिय जणता पार्टी जो बीजेपी भारतिय राश्क्रिय कॉंग्रेस इसके लावा जणता दल यूनाइटिड जो जेडियो अरणाचल डेमोक्रेटिक पिपल्स पार्टी ओफ अरणाचल है अरणाचल प्रदेस में 23 जिले हैं 60 विदान सभा सीटे हैं दो लोग सभा सीटे हैं वर्तबान में राजजु में बीजेपी के सरकार है साल 2009 के विदान सभा चुनाओं में बीजेपी प्रशंड बहुमत के साथ यहां पर जीती थी ऐस के साथ ही पहाड़ी शेतर वाले इस राज में नितिश कुमार के पार्टी जिड्डियू को साथ सीटे मिले थी आपको यह भी बता दे ही कि साल 2016 में अरणाचल प्रदेस की राजनीती में बड़ा उलट फेर भी देखने को मिला था उस दरान पेमा खांडू कॉंग्रेस और पीपीए चोड़ कर बीजेपी में शामिल हो गए थे इसके कुछ समय बाद ही एक साथ कॉंग्रेस के 43 विदायकों ने पार्टी चोड़ दी थी और पेमा खांडू के साथ पीपीए पार्टी में शामिल हो गए थे इस बड़े सियासे उलट फेर के बाद अरणाचल प्रद जीत भी दर्ज की थी अब 2024 लोगसबाचनाओं के बारी है ऐसे में जरता तै करेगी कि 2024 लोगसबाचनाओं में किसे चुनकर संसत तक भेजती है क्या फिर से बीजेपी के तरब से किरन रिजजु ही मैदान में उतरते है या फिर बीजेपी कोई नए चेहरे को अरणाचल प पदा चलेगा लोग सबाद चुनाओं के बाद ही पदा चलेगा आप देखते लिए नियू सुता